नमस्कार दोस्तों, आज हम आप लोगों को india ka sabse best 5 hair oil लेकर आए हैं, क्योंकि दोस्तों आप लोग जानते हैं कि अगर आपके बालों में किसी भी प्रकार की समस्या उत्पन्न रहती है तो आप उसे कैसे ठीक कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों, आज हम आप लोगों को ऑयल की ओर लेकर चलते हैं। दोस्तों नंबर वन जो है इंदुलेखा ऑयल। दोस्तों यह पूर्णतः नेचुरल ऑयल है। देख लीजिए आप लोग इस ऑयल को कैसे यूज कर सकते हैं और कितने रुपए का आप इसे ख़रीद सकते हैं। तो दोस्तों चलिए आज हम आप लोगों को बताते हैं। बताने से पहले दोस्तों आपसे एक छोटा सा रिक्वेस्ट है कि अगर आप हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो आप हमारे चैनल को जल्दी से जल्दी सब्सक्राइब और बेल आइकन घंटी को प्रेस ज़रूर करें ताकि कोई भी नए वीडियो हम अपडेट करें आपको तुरंत उसका नोटिफिकेशन प्राप्त हो। दोस्तों आप लोग वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखें। तो दोस्तों नंबर वन जो है इंदुलेखा ऑयल, इसकी प्राइस है चार सौ पैंतीस रुपये। दोस्तों आपको सौ एम एल बोतल में प्राप्त हो जाएगा। दोस्तों आपको यह ऑयल कम से कम हफ्ते में तीन दिन यूज करना है अपने बालों में। जो भी आपके बालों में समस्या रहेगी, झड़ते बाल या टूटते बालों की समस्या जो रहेगी वह ठीक हो जाएगी। दोस्तों नंबर दो जो है red onion hair oil, देख लीजिए दोस्तों यह जो तेल है काफ़ी अच्छा है। अगर आपके बाल जो हैं ग्रोथ नहीं करते हैं तो आपके बाल ग्रोथ करने लगेंगे, और अगर आपके बाल ज़्यादा घने नहीं रहते हैं तो आप लोग काफ़ी परेशान रहते हैं। तो अगर आपके बाल घने नहीं हैं तब भी आप इस ऑयल का प्रयोग अपने बालों में कर सकते हैं। दोस्तों अगर आपके बाल अनेक प्रकार की समस्या, क्योंकि आप लोग जानते हैं कि आजकल आपके कम उम्र में ही आपके बाल सफ़ेद होने लगते हैं, तो ऐसे स्थिति में आप इस ऑयल का प्रयोग कर सकते हैं। क्योंकि अगर आपके बाल जो हैं सफ़ेद हो रहे हैं तो आप इसका प्रयोग ज़रूर करें, क्योंकि आपके सफ़ेद बाल काला हो जाएंगे हमेशा के लिए। तो दोस्तों आप red onion hair oil ख़रीद लीजिए और कम से कम हफ्ते में चार दिन ज़रूर यूज करें, क्योंकि दोस्तों यह जो ऑयल है नेचुरल ऑयल है, आपके बालों में किसी भी प्रकार की साइड इफ़ेक्ट नहीं करेगा और दोस्तों आपके बालों को मजबूत काफ़ी बनाएगा। तो दोस्तों चलिए अब हम आपको तीसरा ऑयल कौन सा है दोस्तों देख लीजिए। नंबर तीन जो है biotique bio bhringraj. दोस्तों आपने तो सुना होगा कि भृंगराज का जो तेल होता है काफ़ी अच्छा होता है आपके बालों को मोटा करने के लिए। तो दोस्तों देख लीजिए वही biotique bio bhringraj का तेल है जो आपके बालों को मोटा और मजबूत बनाने में काफ़ी कारगर है, क्योंकि आजकल आप लोग देखते हैं महिलाओं और पुरुषों के अनेक बाल झड़ते हैं, टूटते हैं, गिरते हैं कमज़ोर होने के कारण। तो दोस्तों ऐसे हालत में आप इस ऑयल का प्रयोग कर सकते हैं। महिला और पुरुष दोनों इस तेल का प्रयोग कर सकते हैं अपने बालों में। तो दोस्तों नंबर चार देख लीजिए, sesa ayurvedic oil. दोस्तों आप लोग इसके नाम पर ही लिखा है sesa ayurvedic तेल। तो दोस्तों आपको समझ में आ गया होगा कि जो भी तेल हैं सभी आयुर्वेदिक तेल हैं, नेचुरल तेल हैं। और दोस्तों आपको sesa ayurvedic तेल कैसे अपने बालों में यूज करना है। दोस्तों अगर आपके बालों की लंबाई नहीं बढ़ती है तो आप लोग काफ़ी परेशान दिखाई देते हैं। तो ऐसे हालत में आप अपने बालों में sesa ayurvedic तेल ज़रूर लगाएं, क्योंकि दोस्तों आपको आसानी से अपने मार्केट में किसी भी मेडिकल स्टोर पर आसानी से मिलने वाला है। क्योंकि दोस्तों अगर आपके छोटे बाल हैं तो आप अपने बालों को लंबा कर सकते हैं। दोस्तों आपको तेल लगाने से पहले आपको स्नान करना है किसी नेचुरल शैम्पू से, और उसके बाद ही आप अपने बालों में तेल को लगाएं। दोस्तों तेल को लगाने के बाद आप सारी रात छोड़ दें, उसके बाद आपके बालों की लंबाई धीरे-धीरे बढ़ती चली जाएगी। तो दोस्तों नंबर पाँच जो है कलौंजी का ऑयल। देख लीजिए कलौंजी का जो तेल है दोस्तों सबसे अच्छा माना जाता है, क्योंकि अगर आपके बालों में किसी भी प्रकार की समस्या उत्पन्न रहती है तो आपके बालों की समस्या को ठीक करने में काफ़ी कारगर होता है कलौंजी का तेल, क्योंकि अपने बालों को काला और मजबूत बनाने के लिए लोग इस तेल का प्रयोग करते हैं, क्योंकि आप लोग जानते हैं कलौंजी का जो तेल होता है आपके बालों की लंबाई को बढ़ाने में भी काफ़ी ज़्यादा कारगर है। तो दोस्तों, आपको हम पांच आयल ऐसे लेकर आए हैं जो आपके बालों को मजबूत बनाएगा और झड़ते हुए बालों को रोकेगा और टूटते हुए बालों को रोकेगा और आपके बालों को लंबाई कैसे करेगा। दोस्तों, आपने समझ गया कि ये जो भी आयल हैं वे सभी आयुर्वेदिक नेचुरल आयल हैं और आपके सभी प्रकार की बालों की समस्या से छुटकारा देने वाले हैं। तो दोस्तों, आप कोई भी आयल लगा सकते हैं, इसमें से महिला और पुरुष दोनों लोग इस तेल का प्रयोग कर सकते हैं। जिन लोगों को इनमें से कोई भी समस्या है तो आप अपने बालों में यूज ज़रूर करें। दोस्तों, अगर हमारी वीडियो आप लोगों को अच्छी लगी है तो हमारे वीडियो को अपने दोस्तों और मित्रों के फेसबुक और व्हाट्सएप पर अधिक से अधिक शेयर ज़रूर करें।